इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ketoplast Plus Plaster दर्द निवारक दवा है। इसका उपयोग संधिशोथ, पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस और तीव्र मस्कुलोस्केलेटल चोटों जैसी स्थितियों में दर्द, सूजन, जकड़न और जोड़ों के दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को अवरुद्ध करके काम करता है जो बुखार, दर्द और सूजन का कारण बनते हैं। Ketoplast Plus Plaster का उपयोग कैसे करें, यह आपका डॉक्टर समझाएगा। अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करें। खुराक और अवधि इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसका उपयोग किस लिए कर रहे हैं और यह आपके लक्षणों में कितनी अच्छी तरह मदद करता है। इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करें और जब तक डॉक्टर आपको इसका इस्तेमाल बंद करने के लिए न कहें तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। इस दवा का सबसे आम side effect application site reaction जैसे लालिमा और सूजन है। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और समय के साथ हल हो जाते हैं। यदि वे दूर नहीं जाते हैं या आपको परेशान नहीं करते हैं तो आपको अपना पैच हटा देना चाहिए और अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको कोई अन्य बीमारी या विकार है। यह आपके द्वारा उपयोग की जा रही कुछ अन्य दवाओं से भी प्रभावित या प्रभावित हो सकता है। अपने चिकित्सक को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं या यह सुनिश्चित करने के लिए उपयोग कर रहे हैं कि यह आपके लिए सुरक्षित है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।